Hello everyone, welcome to my channel PRB Classes आज हम लोग 5 year planning के जो remaining part है उसको पढ़ेंगे और उसके साथ साथ हम लोग मीती आयोग को भी समझेंगे ये आपका second part है first part में हम लोग first 5 year plan से लेकर fourth 5 year plan कर चुगे तो first 5 year से लेकर fourth आप सबने पढ़ा होगा आप सबने उस वीडियो को देखा होगा आगे हम लोग बढ़ते हैं जहाँ पर हम लोग अब करेंगे सीखेंगे fifth 5 year plan के बारे में fifth 5 year plan जिसका duration था 1974 से लेकर 1979 तर आप सबको पता होगा इस समय हमारे प्रधान मंत्री कौन थे? श्रिमती इंदरा गाल तो इसके objective या फिल यह plan किस लिए था इस plan में हमने focus किया था self employment या self reliance पर agricultural production पर जिसमें हमने इस समय उनको भी देखा था मुराजी देशाई ने अपनी जो government का plan आया था उसको reject करा गया था तो इसमें national highway system से related काम भी हुआ था इसमें roads बनाने का काम, bridge बनाने का काम, tourism का काम यह सब इसमें किया गया था इसके साथ साथ लोगों को poverty से दूर करने के लिए कुछ छोटे मोटे काम का भी इंतजाम किया था यहाँ पर लिखा हुआ है कि to reduce social religion, regional and economic disparities, reduce poverty and to attain self-sufficiency in agriculture and defense reducing rate of unemployment बोथ in urban and rural sector, encourage self-employment, encourage growth of small-scale industries और prevent overpopulation तो यह सारे मुद्दे थे जो कि 5th 5-year plan में देखा गया था और इसमें एक और चीज़ थी गरी भी अठाओ जो कि rolling party का एक क्या था slogan था, सब कहते थे इंदेरा हटाओ और इंदेरा कहते थी गरी भी हटाओ जो कि हमने 5th 5-year plan में देखा है आगे बढ़ते हम लोग 6th 5-year plan को लेकर थे 6th 5-year plan जिसका duration था 1980 से लेकर 1985 Under the leadership of इंदेरा गांधी, ये भी इंदेरा गांधी के leadership में हुआ था The basic objective of this plan was economic liberalization by eradicating poverty and achieving technological self-reliance It was based on investment योजना, infrastructural changing and trend to the growth rate Its growth target was 5.2% but it achieved is 5.7% growth यानि ये successful रहा होगा इसमें objective था poverty को दूर करना जो कि हमेशा से इंडिया का एक बहुत खास मुद्दा रहा है Higher economic growth करना जिसमें इन्होंने बहुत ही तुरंत, मतब, speed में तेजी से और दोगिक 39 शुरू की sufficient food लाना शुरू किया FCI के गोदाम से FCI के गोदाम में बहुत सारे foods को store रखा गया science और technology को आगे बढ़ाएगा इसी समय, 1981 में secretly आप लोग को पता है इंदिरा गांदी जी ने 1981 में secretly जो हम लोग का अंटार्क्टिका रिजिन है जहां पर लोग नहीं रहते हैं बरफ वाला एरिया है यानि glacier वहाँ पर उन्होंने ship से यानि बहुत बड़े जो cruise नहीं कहेंगे उसको fightership होती है उसमें करके लोगों को जो scientists थे, technological लोग थे, engineers थे उनको भेजा था वहाँ के, वहाँ पर base बनाने के लिए ताकि हम लोग वहाँ से satellites वगरा launch कर सके या वहाँ की rocks की study कर सकते यानि हमारे भारत से बहुत सारे scientists इसी समय वहाँ गए थे, geological survey करने के लिए, understood? तो यह था, यहाँ पर शुरू हुई थी जो 6-5-year plan है, जो 19-20-1980 तक थी, यहाँ पर economic liberalization हुआ था, employment generation and removal of poverty, यह सारे strategies या policies बनाए गए थे, जिनके लिए बहुत सारे strategies भी बनाए गए थे अब हम लोग आते हैं, 7-5-year plan में, जो कि 1985 से 1989-90 तक चला था, इसका leadership किया था, राजीव गांधी जेने The objective of this plan include the establishment of a self-sufficient economy, opportunities for productive employment and upgradation of technology यानि उन्हों ने, जब वो आये, तभी हमारे भारत में globalization शुरू हुआ, इससे पहले भारत में globalization नहीं था, यानि हम लोग globally एक दूसरे के साथ connect नहीं थे, यानि विश्व और भारत अलग था आज के समय में विश्व और भारत connected है, हमारे यहाँ विदेश से बहुत सारी चीज़े आती है, हमारे यहाँ से export भी होती है, हमारे यहाँ बहुत सारी विदेशी companies आती है तो यह leader जो हमारे थे, यानि प्राइम मिनिस्टर राजीर गांदी जी के नेतरित वो में हुआ था, जहां पर हमें self-sufficient बनाए गया, production को देखा गया, और इसका target growth 5% था, बट इसका achievement 6% रहा, यानि technology, productivity, employment, सब में हम लोग उचस्तर पर जा रहे थे, या उन्नती कर रहे थे understood, तो सेवंथ फाइव यर प्लान जो था, उसका period हम दो को पता है 1985-90 तक, जिसकी लागत प्लान आउट ले जो थी, यानि 6% का ग्रोथ बहुत अच्छा ग्रोथ होना तब माना जाता है यानि ग्रोथ बहुत अच्छी हुई थी उससे में डिवलापमेंट में उन्होंने सबसे उन्होंने काम किया किया था एकॉनोमी पर प्रोड़क्टिविटी पर और टेक्नोलोजी नाव कम टू अब्जेक्टिव ओफ एट फ्वाइव एर प्लान एट फाइ कि 990 के दशक 92 में राजीव गांदी जी हमारे प्राइम निस्टर थे लेकिन उनकी हत्या करदी गई थी जो कि श्रे लंकर ने हत्या की थी बउंच से उनको उड़ादिया गया था तो उसके बाद हमारे प्राइमिनिस्टर बने थे पीवी नरा and public health. During this plan, Narasimha Rao government launched the new economic policy of India. This plan was successful and got an annual growth rate of 6.8% against the target of 5.6%. यानि बहुत अच्छा दिवलाप्में रुपमें था हिस्समें. Generating adequate employment to achieve near full employment level by the turn of century. मतब दस सालों में उनको जो नहीं दिखा वो हमने इस समय देखा कि literacy rate को बढ़ा रहे थे वो लोग यानि लोगों को सिक्षित कर रहे थे. Safe drinking water, primary health ये था उद्देश देश को आगे बढ़ाने का agriculture पर ज्यादा effort दिया गया क्योंकि भारत की अधिकार्ण शेतर में agriculture related to primary level के primary activities वाले काम होते. इसलिए agriculture और public employment, education, public health, health के लिए sanitization किया गया, उसके बाद बहुत सारे MH बनाए गए, hospitals बनाए गए, चोटे-चोटे MI rooms बनाए गए, जो जहां जिसको सुविदा हो वो आजा के treatment ले सकता है. यह objective था, 8 plan, 5 year plan का, और यह काफी successful रहा था. अब हम लोग नीती आयो के बारें पढ़ेंगे, फोड़ा सा हम लोग इसमें पढ़ लेते कि नीती आयो क्या होता है, जैसे कि 5 year planning होता था न, 1951 से शुरूआ कि हर 5 साल में हम लोग planning करेंगे, देश को आगे बढ़ाएंगे, त इंडिया भारत को पूरी तरह से बदलना है, इसलिए एक संस्था बनाई गई नीती आयो, जिसका formation हुआ 1 जन्वरी 2015 को, पहली जन्वरी 2015 आज से 8 साल पहले, किसलिए to evolve a shared vision of national development priority, sectors and strategies with the active involvement of states, इसमें states भी involved रहेंगे, ऐसा नहीं कि केवल मात्र, central government ही काम करेगी, planning commission जो कि 1951 से शुरू हुई थी, अब वो dissolve हो गई है, ठीक है, कब dissolve हुई, 17 August 2014 को dissolve होके, एक नया नीती आयोग बना है, एक economic planning बनाई गई है, जिसमें इसका major काम क्या जाएगा, setting up नीती आयोग was a major step away from the command economy structure adapted by India till 1991. The planning commission's top-down model of development had become redundant due to present economic conditions and नीती आयोग approaches, economic planning in a consultative manner with input from various state governments and think tanks. यानि सारे, क्योंकि आप लोग अच्छे से जानते कि भारत एक federal राष्ट है, federal country है, तो federal country का मतलब है, state और central government को हाथ मिला के काम करना है, तो इसमें central government और state government दोनों का ही involvement रहेगा नीती आयोग में, दोनों एक दूसरे से बाच्छीत करके ही आज के बाद क्या करेंगे, यानि 2015 जब यह लागू हुआ तब से दोनों ही अपने देश, राज्य, अपने समाज को आगे बढ़ाने के लिए कोशिश करते रहेंगे और तरह-तरह के plan बनाएंगे. इसके चार main heads है, एक है पहला है policy and program framework, दूसरा है cooperative federalism, तीसरा है minority and evaluation, monitoring and evaluation, और चौता है think tank and knowledge and innovation हम, यानि हम ज्याद से यादा scientist, ज्यादा engineer, ज्यादा बुद्धी जीवी लोगों के साथ काम करेंगे नीती आयोग में. I think it is clear to you all. हमारो जो third part वीडियो आएगा, उसमें हम लोग 9th, 10th, 11th, 12th, 13th, इन चारो planning को देखेंगे. Understood? आज के लिए इतना ही. Thank you all of you. और मेरे चैनल को जरूर सब्स्राइब कीजिए तो आपको इन विश्यों पर जानकारी मिलती रहेगी. धन्यवाद.